Giri tutorial के अपने चैनल में आपका स्वागत है। हमने ऑप्टिक्स चैप्टर स्टार्ट किया और ऑप्टिक्स चैप्टर का लास्ट का टॉपिक हमारा आ चुका है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। अब अब तक हमने लेंस के बारे में स्टडी कर लिया, मिरर के बारे में स्टडी कर लिया, उनके एरर के बारे में स्टडी कर लिया। अब हम स्टडी करने वाले हैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। अब ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत हमें क्यों होती है, ठीक है, तो आते हैं पहले अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को देखते हैं, किसी ऑब्जेक्ट को देखते हैं तो वो ऑब्जेक्ट छोटा है या बड़ा है कैसा पता लगाते हैं हम? देख के पता लगाते हैं। लेकिन वो भी डिपेंड होता है कि ऑब्जेक्ट कितना नज़दीक है और कितना दूर है। सपोज अगर हम माउंटेन को लेते हैं, अगर हम माउंटेन को बहुत दूर से देखोगे, अगर आप माउंटेन्स को बहुत दूर से देखोगे तो आपको माउंटेन छोटे लगते हैं। वही अगर आप नज़दीक आके देखोगे तो माउंटेन्स बहुत बड़े हो जाते हैं। या फिर आप किसी ट्री को दूर से देखते हो तो छोटा दिखता है और जब आप उसके नज़दीक आते हो तो बहुत बड़ा हो जाता है। मीन्स हम देखने के लिए एंगल का यूज़ करते हैं, इसका यूज़ करते हैं एंगल का यूज़। मीन्स अगर हम यहाँ आंखों से देख रहे हैं तो आंखों के साथ एक एंगल बनता है उस ऑब्जेक्ट का। उस एंगल को कहा जाता है, इस एंगल को कहा जाता है विजुअल एंगल। इसे क्या कहा जाता है? Visual angle. आंख अपनी एंगल बनाती है उस ऑब्जेक्ट के साथ। अगर एंगल बड़ा होगा तो ऑब्जेक्ट बड़ा दिखाई देगा, अगर एंगल छोटा हो जाएगा तो ऑब्जेक्ट टाइनी होगा। अगर हम टाइनी ऑब्जेक्ट मून को देखते हैं, मून हमें छोटा सा ही दिखता है, क्यों? क्योंकि मून के साथ जो हमारे आंखों का एंगल बनता है वो बहुत छोटा होता है। विजुअल एंगल क्या होता है? बहुत छोटा होता है। तो ऑब्जेक्ट की साइज किस पे डिपेंड करती है, या एपरेंट साइज हम बोल सकते हैं, किस पे डिपेंड करती है? विजुअल एंगल पे। किस पे डिपेंड करती है? विजुअल एंगल। हम कितने एंगल से उसे देख रहे हैं। मीन्स दूर होंगे तो एंगल छोटा होगा और नजदीक आएंगे तो एंगल बड़ा होता जाएगा। ठीक है, ये समझ में आ गया। तो अब ये तो है अगर दूर की चीजें देखते हैं या पास की, ठीक है। अगर हमें छोटी चीजें देखनी है, स्मॉल चीजें या छोटी चीजें देखनी है, तो कैसे हम उस चीज़ों को नज़दीक लाते हैं। हम एक चीज़, चीज़ों को नज़दीक लाते हैं। एक सर्टन डिस्टेंस होता है जहां हमारी आंखें क्लियर देख सकती है, उस डिस्टेंस को कहा जाता है डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन। ठीक है, क्या कहा जाता है? डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन, या इसे कहा जाता है डी डी वी। इसको इंडिकेट करते हैं डी से, और ये डिस्टेंस होता है 25 सेंटीमीटर। मीन्स अगर आप 25 सेंटीमीटर पर ऑब्जेक्ट रखते हो, आप बुक रीड करने के लिए अगर 25 सेंटीमीटर पर रखते हो तो आपकी आंखों को कोई भी तकलीफ नहीं होती।
नॉर्मल विजन 25 सेंटीमीटर तक आपको अच्छे से दिखता है, आपको अच्छे से दिखता है, ठीक है। So distance of distinct vision क्या होता है, 25 सेंटीमीटर। तो नॉर्मल ह्यूमन आई को अगर किसी ऑब्जेक्ट में डिस्टिंग डिस्टिंग्विश करना है या किसी ऑब्जेक्ट को पहचानना है तो हम 25 सेंटीमीटर पे उसको क्लियर देख सकते हैं। अगर छोटा सा ऑब्जेक्ट आ गया, बहुत छोटा सा ऑब्जेक्ट, टाइनी ऑब्जेक्ट, उसे देखना है तो उसे बड़ा करना होगा, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसको नजदीक लाते हैं। अगर छोटा सा कोई पार्टिकल होगा और आपको देखना होगा, छोटी सी चीज, चींटी को देखना है क्लियरली, तो आप क्या करते हैं, उसको सामने बहुत नजदीक लाते हैं, 25 सेंटीमीटर से भी नजदीक लाते हैं। तो जब आप 25 सेंटीमीटर से नजदीक लाओगे तो विजुअल एंगल बड़ा होता जाएगा और आपको चींटी या जो छोटी छोटी टाइनी चीजें से वो बड़ी दिखाई देगी। लेकिन उसका भी एक लिमिट है, उसका भी एक लिमिट है। चींटी बहुत नजदीक लेके आ गए आप तो आपको ब्लर दिखेगा, ऐसा बहुत नजदीक लेके आ गए तो क्या दिखेगा, ब्लर दिखेगा। ये छोटे छोटे लेटर्स है, आप अगर एक थोड़े से नजदीक लाओगे तो क्लियर दिखेगा, लेकिन बहुत नजदीक लेके आओगे तो क्या आएगा, वो ब्लर दिखेगा। तो अब उस केस में हम करें क्या, तो अगर हमें छोटी चीजें देखनी है, अगर बहुत नजदीक लाएंगे तो वो ब्लर दिखेगा, वहां हम यूज करते हैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। वहां हम क्या यूज करते हैं, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। और ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट क्या करता है, हमारा विजुअल एंगल को बढ़ाता है, हमारा विजुअल एंगल को बढ़ाता है, और उसी को कहते हैं एंगुलर मैग्निफिकेशन। उसी को क्या कहते हैं, एंगुलर मैग्निफिकेशन। मींस पहले उस ऑब्जेक्ट के साथ एंगल छोटा था, जैसे हमने इंस्ट्रूमेंट को यूज किया वो एंगल बड़ा हो गया, मींस एंगल में मैग्निफिकेशन हो गया, इसलिए उसे क्या कहते हैं, एंगुलर मैग्निफिकेशन। उसे क्या कहते हैं, एंगुलर मैग्निफिकेशन। और उसी का दूसरा नाम है मैग्नीफाइंग पावर, उसी का दूसरा नाम है मैग्नीफाइंग पावर। तो इंट्रोडक्शन समझ में आ गया। अब आते हैं मैग्नीफाइंग पावर क्या होता है। मींस एंगल में मैग्निफिकेशन होना उसे कहा जाता है मैग्नीफाइंग पावर। अब एंगल किस में होंगे, अब एंगल किस में होंगे, तो एक ऑब्जेक्ट का एंगल होगा और एक इमेज के साथ एंगल होगा। तो देखते हैं क्या है एंगुलर मैग्निफिकेशन और magnifying power of an optical instrument is defined as ratio of visual angle made by image formed by the optical instrument. Visual angle made by image formed by optical instrument beta to the visual angle subtended by the object at k when kept at DDV, when kept at DDV. तो समझ, समझ लो हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है जिसको हमें मैग्नीफाई करना है, जिसको हमें क्या करना है, मैग्नीफाई करना है। तो हम क्या करेंगे, पहले उस ऑब्जेक्ट को डीडीवी पे देखेंगे। कहाँ रखेंगे, डीडीवी मीन्स कितने सेंटीमीटर पे, 25 सेंटीमीटर पे। उस डिस्टेंस डी इतने डिस्टेंस पे हमने रख दिया। अब यहां से हम ऑब्जर्व करेंगे उसको, यहां से हम देखेंगे हमारी आंखों के साथ जो एंगल बनेगा उसका वो होगा विजुअल एंगल, उसे कहेंगे अल्फा। तो ये ऑब्जेक्ट के साथ सपोज ये पेन ऑब्जेक्ट है, ये पेन ऑब्जेक्ट है, तो इस ऑब्जेक्ट को मैं 25 सेंटीमीटर पे रखूंगा। मेरे आंखों के साथ जो एंगल इसके साथ फॉर्म होगा वो होगा अल्फा, वो होगा अल्फा। देन इसी को, इसी पेन को मैं इंस्ट्रूमेंट के साथ देखूंगा, एक इंस्ट्रूमेंट बीच में रख दूंगा। अब जैसे ही इंस्ट्रूमेंट बीच में रख दूंगा, देखो यहां मैंने मैग्नीफाइंग ग्लास रख दिया, मैग्नीफाइंग ग्लास रख दिया और यहाँ पे मैंने ऑब्जेक्ट को रखा है, तो ये इमेज बड़ा हो जाएगा। इस ऑब्जेक्ट का इमेज क्या हो जाएगा, ये हो गया इमेज, ये बड़ा हो गया। अब इमेज का आंखों के साथ जो एंगल बनता है, जब हम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं और इमेज का आंखों के साथ जो एंगल बनता है वो होता है बीटा, वो होता है बीटा। और अगर हम रेशो लेते हैं बीटा बाय अल्फा, तो उसे कहा जाता है मैग्नीफाइंग पावर। उसे क्या कहा जाता है, magnifying power. So magnifying power is ratio of visual angle made by image beta to the visual angle made by object at DDV. तो यहाँ मैं शॉर्ट में आपको डेफिनेशन ऊपर लिखते हैं हम, मैग्नीफाइंग पावर M, magnifying power को किससे इंडिकेट करते हैं, एम से। Magnifying power M is ratio of, किसका रेशियो है, visual angle made by visual angle made by the image, उसे हम कहेंगे बीटा। ये कौन बनाएगा, इंस्ट्रूमेंट बनाएगा। कौन बनेगा, इंस्ट्रूमेंट बनाएगा। And visual angle, angle visual angle subtended by object at DDV, वो होगा अल्फा। तो अगर DDV पे ऑब्जेक्ट रखते हैं, that is, so M is equal to beta by alpha. तो एक इंस्ट्रूमेंट के इमेज की वजह से जो एंगल बनता है वो एंगल, और दूसरा अगर हम ऑब्जेक्ट 25 सेंटीमीटर पे रखते हैं तो जो एंगल बनता है वो अल्फा होता है। इन दोनों का अगर हम रेशो लेंगे तो हमें क्या मिलेगा, मैग्नीफाइंग पावर। ठीक है, अब आते हैं मैग्नीफाइंग पावर, कुछ इंस्ट्रूमेंट का, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का हम मैग्नीफाइंग पावर निकालते हैं। तो पहला हम निकालने वाले हैं that is a simple microscope. वो क्या है हमारा, सिंपल माइक्रोस्कोप। अब सिंपल माइक्रोस्कोप होता क्या है, मैग्नीफाइंग ग्लास आपने देखा होगा, उसे कहा जाता है सिंपल माइक्रोस्कोप और अ रीडिंग ग्लास, और अ रीडिंग ग्लास, क्योंकि बहुत छोटे-छोटे अक्षरों को पढ़ने के लिए उसका यूज होता है। या जो भविष्य देखते हैं, फार्मासिस्ट पाम को देखते हैं, भविष्य देखने वाले मैग्नीफाइंग ग्लास यूज करते हैं या सिंपल माइक्रोस्कोप यूज करते हैं, या फिर आप घड़ी रिपेयर करने गए होंगे, वॉच मेकर जो होते हैं, वॉच मेकर वो छोटा सा लेंस अपने आंखों को लगाते हैं, देन इंस्ट्रूमेंट, छोटे छोटे पुर्जे होते हैं ना घड़ी में, तो उसको देखने के लिए वो क्या लगाते हैं, सिंपल माइक्रोस्कोप या मैग्नीफाइंग ग्लास। तो magnifying glass is nothing but a simple microscope. अब इस सिंपल माइक्रोस्कोप की हमें क्या निकालनी है, मैग्नीफाइंग पावर। क्या फाइंड आउट करनी है, मैग्नीफाइंग पावर। तो मैग्नीफाइंग पावर कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो देखो यहाँ दो डायग्राम मैंने ड्रॉ किया है, दो डायग्राम ड्रॉ किया है। पहले हमने ऑब्जेक्ट ए बी का कितने डिस्टेंस पे रखा है, distance of distinct vision D इतने डिस्टेंस पे देख, रखा है। तो ऑब्जेक्ट कितना बन रहा है, ऑब्जेक्ट के साथ इमेज, सॉरी ऑब्जेक्ट के साथ विजुअल एंगल कितना बन रहा है, अल्फा बन रहा है। तो देखो figure A shows that visual angle alpha made by the object when kept at the least distance of distinct vision. तो ऑब्जेक्ट को मैंने यहां रख दिया, अब आंखों के साथ कितना एंगल बन रहा है, अल्फा एंगल बन रहा है। देन अब हमने क्या यूज किया, इसी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए हमने मैग्नीफाइंग ग्लास को यूज किया। मैग्नीफाइंग ग्लास के सामने हमने ऑब्जेक्ट को रखा कितने डिस्टेंस पे, यू इतने डिस्टेंस पे, यू इतने डिस्टेंस पे। देन यहां से रे गई और यहां तक गई। जब हम यहां से देखेंगे यही इमेज आपको सेम साइड, मीन्स अगर यहां से मैं हाथ को देख रहा हूं तो सेम साइड, जिस साइड में हाथ है उसी साइड में इमेज फॉर्म होगा, उसी साइड में इमेज फॉर्म होगा, वो इमेज बड़ा होगा। इमेज कितने डिस्टेंस पे फॉर्म होगा, वी इतने डिस्टेंस पे फॉर्म होगा। तो देखो साइन कन्वेंशन यूज करेंगे तो ये दोनों डिस्टेंस निगेटिव होंगे, ये दोनों डिस्टेंस निगेटिव होंगे और फोकल लेंथ हमारा पॉजिटिव होगा, फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा। अब देखो इमेज के साथ जो एंगल बन रहा है beta, A one B one के साथ जो एंगल बन रहा है beta, that is same angle as A B, A B के साथ भी वही एंगल मिल रहा है। तो देखो figure B shows a convex lens forming a erect virtual and magnifying image, erect virtual and magnifying image of some object when placed with within the focus, when placed within the focus. अब ये क्या बना रहा है, virtual erect and magnifying image. ये वर्चुअल इमेज है क्योंकि सेम साइड फॉर्म हो रहा है, इरेक्ट है मींस जिस डायरेक्शन में पेन होगा उसी डायरेक्शन में इमेज फॉर्म होगा, सेम उल्टा इमेज नहीं फॉर्म होगा। अगर उल्टा इमेज फॉर्म होता है उसे कहते हैं इन्वर्टेड। ये क्या है हमारा इरेक्ट इमेज। ओके, सो कहाँ प्लेस किया हमने, फोकल लेंथ के अंदर, मींस फोकल लेंथ से डिस्टेंस कम है। The visual angle beta of an object and image in case are same. Visual angle हमारे ऑब्जेक्ट के साथ और इमेज के साथ विजुअल एंगल बीटा सेम है। तो ये समझ में आ गया। अब हम फाइंड आउट करते हैं मैग्नीफाइंग पावर। क्या फाइंड आउट करते हैं, magnifying power. So magnifying power, magnifying power के लिए फॉर्मूला क्या है, magnifying power M is equal to अब मैं शॉर्ट में लेता हूं, angle made by image divided by angle made by object at distance d, at distance d, at distance d। ठीक है, इमेज के साथ जो एंगल बनता है वो होता है बीटा एंड ये होगा अल्फा। अब देखो ये एंगल बहुत ही स्मॉल होंगे, ये angle alpha and beta are very small, alpha and beta are very small, छोटे एंगल होंगे। In this case magnifying power beta by alpha is equal to, is nearly equal to हम लिखेंगे tan beta divided by tan alpha, tan beta divided by tan alpha. अब tan की वैल्यू हम फाइंड आउट करते हैं डायग्राम से, ठीक है, tan beta by tan alpha. पहले डायग्राम में tan का value tan alpha is equal to क्या होता है, tan अपोजिट बाय एडजेसेंट, तो tan अल्फा होगा हमारा A B divided by D, opposite by adjacent. In this case tan beta is equal to, अब देखो tan बीटा फाइंड आउट करने के लिए मेरे पास दो ट्रायंगल है, ये एक छोटा वाला ट्रायंगल और ये बड़ा वाला ट्रायंगल। तो अगर यहाँ भी ए बी आया तो हम छोटे वाले ही ट्रायंगल से लेते, दोनों भी एंगल सेम होंगे। तो देखो यहाँ मैं दो तरीके से फाइंड आउट कर सकता हूँ। tan बीटा मैं यहाँ लिखता हूँ, tan beta is equal to क्या होगा, एक तो अपोजिट साइड कौन सा है, A one B one divided by V, ये एक हो सकता है, या दूसरा is equal to A B, opposite side beta के अपोजिट साइड ए बी और adjacent side U, A B by U. ठीक है, तो ये दोनों फॉर्मूले हम अप्लाई कर सकते हैं, ये दोनों फॉर्मूले अगर हम अप्लाई करेंगे। अब दोनों फॉर्मूले को हम अप्लाई करते हैं, देखो अब tan बीटा के लिए हम ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और tan अल्फा के लिए वो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो अप्लाई करो, यहाँ tan beta A B divided by U, A B divided by D, A B A B cut हो गए, डी ऊपर चला गया, therefore magnifying power M is equal to D divided by U, magnifying power is D divided by U. ये हो गया मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला। अगर हमें मैग्नीफाइंग पावर फाइंड आउट करना है तो हमें क्या फाइंड करना है, D by U find out करना है। ठीक है, अब आते हैं लिमिटिंग केस। तो मैक्सिमम और मिनिमम मैग्नीफाइंग पावर कितना, अगर एक लेंस ले रहे हैं उसका मैक्सिमम मैग्नीफाइंग पावर कितना होगा और मिनिमम मैग्नीफाइंग पावर कितना होगा वो हमें फाइंड आउट करें, उसे कहते हैं लिमिटिंग केस। उसे क्या कहते हैं, लिमिटिंग केस। तो अब लिमिटिंग केस, अब पहले आते हैं maximum magnifying power. Maximum magnifying, अब मैग्नीफाइंग पावर मीन्स इमेज हमें बड़ा दिखना चाहिए, इमेज बड़ा दिखना चाहिए। और इमेज बड़ा कब दिखेगा? जब ऑब्जेक्ट नजदीक, इमेज हमारे नजदीक फॉर्म होगा। और इमेज नजदीक कितना फॉर्म हो सकता है? डीडीवी पे। इमेज नजदीक कितने फॉर्म हो सकता है? डीडीवी पे। लेकिन उसके आगे आएगा तो इमेज ब्लर हो जाएगा। तो इमेज कहाँ फॉर्म होना चाहिए? At DDV. So for maximum magnifying power क्या होगा? Image form at D. Image कहाँ फॉर्म होना चाहिए? एट डी इतने डिस्टेंस पे, दैट इज डीडीवी इतने डिस्टेंस पे। Now we know that for thin lens, thin lens का फॉर्मूला क्या है? One upon F is equal to one upon V minus one upon U, one upon V minus one upon U, ये हमारा फॉर्मूला है थिन लेंस के लिए। सो, अब हम अपना फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। तो यूजिंग साइन कन्वेंशन, और now focal length F is equal to plus F. देखो फोकल लेंथ प्लस एफ होगा, क्यों प्लस एफ होगा? फोकल लेंथ इस तरफ है तो प्लस होगा। यू और वी दोनों भी निगेटिव होंगे, यू एंड वी निगेटिव होंगे। और इमेज कहाँ फॉर्म हो रहा है? डीडीवी पे। इमेज कहाँ फॉर्म हो रहा है? डीडीवी पे। तो डिस्टेंस कितना होगा? डी। डिस्टेंस we का वैल्यू कितना होगा? डी होगा। तो यहाँ हम लिखते हैं F is equal to V is equal to V is equal to minus D. Image कहाँ फॉर्म होना है? At DDV. And U is equal to minus U, U is equal to minus U. ये वैल्यू पुट करो अब। Therefore one upon F is equal to one upon V, one upon V की जगह क्या आएगा अपना? V is nothing but minus D, minus D and minus one upon minus U. ये माइनस माइनस दोनों माइनस क्या हो जाएंगे? Minus minus plus, minus minus plus हो जाएंगे। तो ये हो जाएगा, मैं लिखूंगा यहाँ प्लस यू, क्या लिखूंगा? प्लस यू। ये समझ में आ गया प्लस कहाँ से आया, माइनस कहाँ से आया? इस यू की जगह माइनस यू पुट किया तो माइनस माइनस प्लस हो गया, और वी की जगह माइनस डी पुट किया। Now multiply both side by D, Multiply both side by d, d से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, d upon f is equal to minus d by d plus d by u, that is equal to d by f is equal to d d cut हो गया, ये हो गया minus one plus D by U. हमें मैग्नीफाइंग पावर फाइंड करना है और मैग्नीफाइंग पावर क्या होता है, डी बाई यू, तो डी बाई यू हमें मिल गया। And therefore, and therefore d by U is equal to, d by U is equal to, ये माइनस वन यहाँ चला गया, plus one D by F. तो इसे हम कहेंगे मैक्सिमम मैग्नीफाइंग पावर, इसे हम क्या कहेंगे, maximum magnifying power is equal to one plus D by F, one plus D by F. अब दूसरा case minimum magnifying power. Minimum magnifying power अगर हमें फाइंड आउट करना है तो मिनिमम मैग्नीफाइंग पावर, तो इमेज कहाँ बनना चाहिए, इन्फिनिटी पे। इमेज कहाँ बनना चाहिए, इन्फिनिटी पे। तो मैग्नीफिकेशन कम होगा, इन्फिनिटी पे इमेज छोटा होता है, इन्फिनिटी पे इमेज क्या होता है, छोटा होता है। तो अब वो केस हम अप्लाई करेंगे यहाँ for minimum magnifying power, for minimum magnifying power V is equal to infinity, V का वैल्यू क्या होगा, इन्फिनिटी, एंड U का वैल्यू F, U का वैल्यू क्या होगा, F होगा। तो अब मैग्नीफाइंग पावर का formula M is equal to D by F, D by F. So magnifying power minimum का अब क्या होगा, सॉरी मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला क्या है, D by U, D by U. Directly वो फॉर्मूला हम यूज करेंगे डी बाई यू, क्योंकि वी तो इन्फिनिटी है। सो मिनिमम मैग्नीफाइंग पावर जब यू की जगह हम क्या पुट करेंगे, D by F. So D by F is nothing but a minimum magnifying power. इस फॉर्मूला से भी सॉल्व कर सकते हैं, इस फॉर्मूला से भी हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए सेम फॉर्मूला अगर हम यूज करते तो भी हमें आंसर मिलेगा। तो जैसे ये यूज करते हैं, जैसे एफ इज इक्वल टू, अगर इस मेथड से चलते, इस मेथड से चलते तो क्या होगा, हमारा लेंस का फॉर्मूला क्या है, one upon F is equal to one upon V minus one upon U, ठीक है। अब अगर हम साइन कन्वेंशन यूज करते हैं, साइन कन्वेंशन यूज करते हैं, वी इन्फिनिटी पे यू का वैल्यू माइनस होगा, तो one upon F is equal to one upon infinity minus minus plus one upon U. अब डी से वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो होगा, अब डी से मल्टीप्लाई कर दो, D by F is equal to D by U, तो ये आ गया देखो d by F is equal to D by U and D by U is nothing but a minimum magnifying power. तो सेम फॉर्मूला इस फॉर्मूला से भी हम लेके आ सकते हैं, सेम मेथड या डायरेक्ट मेथड से भी हम वो फॉर्मूला हमें मिल सकता है। सो डी बाय एफ क्या होता है, minimum magnifying power. So magnifying power का रेंज कहाँ से स्टार्ट होता है, D by F to one plus D by F. So magnifying power, range of magnifying power, range of M कहाँ से स्टार्ट होता है, it is D by F to one plus D by F. So D by F minimum magnifying power और one plus D by F maximum magnifying power. ठीक है, ये समझ में आ गया। तो यहाँ तक रेंज होता है। अब ये हो गया एक optical instrument, that is simple microscope. अब आते हैं कि अगर देखो सिंपल माइक्रोस्कोप से हर एक चीज को हम बड़ा नहीं कर सकते। हमने देखा है कि magnifying power is inversely proportional to focal length, magnifying power is inversely proportional to focal length. तो अगर मैग्नीफाइंग पावर बढ़ाना है तो फोकल लेंथ को कम करना होगा। एम को अगर इंक्रीज करना है, मैग्नीफाइंग पावर को इंक्रीज करना है तो फोकल लेंथ को घटाना पड़ेगा, और फोकल लेंथ को घटाना है तो लेंस को थिक करना पड़ेगा। लेंस को क्या करना पड़ेगा, मोटा करना पड़ेगा, थिकर करना पड़ेगा। जितना लेंस थिक होता जाएगा, जितना लेंस थिक होता जाएगा उतना फोकल पावर घटेगा और मैग्नीफाइंग पावर बढ़ेगा। लेकिन लेंस अगर थिक होगा तो उसमें स्फेरिकल अबरेशन आएंगे, उसमें क्रोमैटिक अबरेशन आएंगे, एरर भी आएंगे, तो इमेज हमें क्लियर मिलेगा ही नहीं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एक और एक तरीका यूज करते हैं। एक थिक लेंस यूज करने के बदले हम दो लेंस यूज करते हैं, हम दो लेंस यूज करते हैं separated by a certain distance, and this is known as a compoundmicroscope. इसी को हम क्या कहते हैं, compoundmicroscope. की अगर हम दो लेंस को एक सर्टन डिस्टेंस से अलग-अलग रखते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, compoundmicroscope. सो, अब compoundmicroscope क्या होता है? अ compoundmicroscope जो आपने लैब में देखा होगा, बायो के लैब में, a compoundmicroscope is essentially use two convex lenses for the suitable focal length fit into a cylindrical tube with the some adjustment possible for its length. Okay, तो ये क्या है, इसमें दो लेंस होते हैं। देखो ये एक लेंस छोटा, एक लेंस बड़ा होता है, दो लेंस होते हैं। It is essentially two convex lenses Of suitable focal length, दोनों का फोकल लेंथ हमें पता होना चाहिए, सुटेबल होना चाहिए एक दूसरे को, ऐसा फोकल लेंथ। और उसको इन दोनों को हम सिलेंड्रिकल ट्यूब में फिट करते हैं, इन दोनों को सिलेंड्रिकल ट्यूब में फिट करते हैं, उसका लेंथ हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। एडजस्टमेंट आपने देखा होगा, लेंस का डिस्टेंस कम ज़्यादा कर सकते हैं, उसमें एडजस्टमेंट होता है। The smaller lens facing to object, ये स्मॉलर लेंस है ऑब्जेक्ट की तरफ होता है, स्मॉलर लेंस ऑब्जेक्ट की तरफ होता है, इसको हम ऑब्जेक्टिव कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑब्जेक्टिव, इसे हम कहते हैं ऑब्जेक्टिव। और दूसरा लेंस दो आंखों की तरफ होता है, या ऑब्जर्वर जहां अपनी आंखें रखता है, या observer jam their eyes, okay, so other lens with which observer jam her or his eyes with a little larger is called eye lens. देखो एक थोड़ा बड़ा लेंस है जहां से हम देखते हैं हमारे आंखों से, तो थोड़ा बड़ा लेंस होता है, इसलिए उसे क्या कहते हैं? आईपीस और आई लेंस। आईपीस और आई लेंस। आईपीस, आईपीस में दो लेंस होते हैं जो ऐसे रखे जाते हैं, और आई लेंस एक ही लेंस से बनता है। तो एक तो आईपीस होगा या फिर आई लेंस होगा। अब देखो ये compoundmicroscope का डायग्राम है। यहाँ हमने ऑब्जेक्ट रखा है in between F and two F, F and two F के बीच में हमने ऑब्जेक्ट को रखा है। ये देखो यहाँ हमारा ऑब्जेक्ट दिख रहा है, ये हमारा ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ हमने ऑब्जेक्ट को रखा है। अब ये रेड कलर से आपको दिख रहा होगा ए बी, ए बी हमारा ऑब्जेक्ट है। अभी वो ऑब्जेक्ट से रेज जाएगी और ऑब्जेक्टिव, ये जो हमारा ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव उसका इमेज फॉर्म करेगा कितने डिस्टेंस पे? We zero पे। कितने डिस्टेंस पे? We zero पे ये इमेज फॉर्म करेगा। ये देखो इसका इमेज फॉर्म हो गया ए डैश बी डैश। अब ये इमेज आई लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी। आई लेंस के लिए किसका काम करेगी? ऑब्जेक्ट का। अब ये इमेज आई लेंस से कितने डिस्टेंस पे फॉर्म हो रही है? यू ई इतने डिस्टेंस पे। अगर हम साइन कन्वेंशन यूज करें तो ये माइनस आएगा, माइनस यू ई इतने डिस्टेंस पे हमारा इमेज फॉर्म हो रहा है। ये इमेज ऑब्जेक्ट का काम करेगा। देन इस इमेज को यूज करके आई लेंस और आई पीस और एक इमेज बनाएगा। ये देखो ए डैश बी डैश कितने डिस्टेंस पे बनाएगा ये? वी ई इतने डिस्टेंस पे। सो ऑब्जेक्टिव के लिए वी ओ और आईपीस के लिए वी ई हम यूज करते हैं। ठीक है, ये समझ में आ गया। तो एक ऑब्जेक्ट को रखा है, ऑब्जेक्टिव उसका इमेज बनेगा, वो इमेज आई आईपीस यूज करेगा और आईपीस उससे और बड़ा इमेज बनाएगा। ठीक है, ये समझ में आ गया। अब इसका हम मैग्नीफाइंग पावर फाइंड आउट करते हैं, इसका हम मैग्नीफाइंग पावर फाइंड आउट करते हैं। तो मैग्नीफाइंग पावर के लिए हमें क्या चाहिए? Tan alpha and tan beta. तो अब हमें पता है अल्फा कैसे निकालते हैं, A B, A B object को यहाँ रखते हैं कितने डिस्टेंस पे? डी इतने डिस्टेंस पे, और जो एंगल बनता है अल्फा, दैट इज अल्फा। तो इसके लिए formula same, A B by alpha, A B by alpha. तो यही फिगर ए वाला हम फिगर जो पहले इसमें यूज किया था फिगर ए, यही फिगर यूज करेंगे। सो टेन अल्फा तो हम फाइंड आउट कर सकते हैं, टेन बीटा यहाँ से फाइंड होगा, ठीक है। तो टेन अल्फा फाइंड आउट करने के लिए हम सेम फिगर यूज करते हैं हमारा, ये हमारा एंगल अल्फा, ये डिस्टेंस डी डी वी, ए और बी, ठीक है। तो नाउ मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला हमें पता है, magnifying power is nothing but beta by alpha, और इसी को हम लेते हैं tan beta divided by tan alpha. Now tan alpha is equal to, tan alpha is equal to क्या होगा, A B divided by D, A B divided by D, and tan beta is equal to, tan beta is equal to, देखो tan beta, tan beta के लिए एक तो हम ये ट्रायंगल यूज कर सकते हैं, तो इससे हम फाइंड आउट करेंगे A dash B dash divided by distance कितना है, माइनस यू ई, यू ई, ये एक होगा। दूसरा ट्रायंगल अगर हम यूज करते हैं ये वाला बड़ा वाला ट्रायंगल, तो इसमें A double dash B double dash और डिस्टेंस कितना है ये वी ई, डिस्टेंस कितना है वी ई, डिस्टेंस वी। तो अब हम फॉर्मूला यूज करेंगे, दोनों फॉर्मूला ऊपर वाले फॉर्मूला में पुट करेंगे। So M is equal to tan beta का ये फॉर्मूला हम यूज करते हैं। So tan beta is equal to A dash B dash divided by U E divided by tan alpha A B divided by D, ठीक है। So M is equal to, अब इसको हम रीअरेंज करते हैं, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, A dash B dash U E into D by A B. So therefore A dash B dash A B into D by U E. अब देखो ए डैश बी डैश कहाँ है, ये है ए डैश बी डैश और ये है A B. So A B height of object, height of object and A dash B dash height of image. तो ये होगा height of image divided by height of object, इसे कहते हैं magnification. So this is a magnification of objective, इसे हम क्या कहेंगे, मैग्निफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव। और दूसरा है डी बाई यू, हमने अभी अभी फॉर्मूला फाइंड आउट किया, magnifying power of symbol, simple माइक्रोस्कोप या कॉन्वेक्स लेंस क्या होता है? डी बाय यू ई। तो ये होगा magnifying power of eyepiece, magnifying power of eyepiece. So magnifying power of compoundmicroscope is nothing but a magnification into magnifying power of eyepiece, magnifying power of eyepiece. अब वंस अगेन, अब ये एम जीरो किस पे डिपेंड करता है, मैग्नीफाइंग पावर किस पे डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है ऑब्जेक्ट और इमेज के हाइट पे, ऑब्जेक्ट और इमेज के हाइट पे। तो अगर यूई डिस्टेंस हम कम करेंगे, यूई डिस्टेंस को हम कम करेंगे तो इमेज अगर हम बड़ा बनाएंगे तो ये मैग्निफिकेशन डिपेंड करता है। और ये किस पे डिपेंड करता है? ये सेम फॉर्मूला है, तो इसका रेंज हमें पता होना चाहिए। इसका रेंज क्या होगा? D by U E, that is magnifying power of eyepiece. किस पे डिपेंड करता है? It is depend on D by F E to one plus D by F E. ये अभी अभी हमने पिछले डेरिवेशन में निकाला था। ये रहा D by F to one plus D by F, same formula यहाँ भी अप्लाई होगा। ठीक है, तो ये होगा magnifying power of compoundmicroscope. ये क्या होगा? Magnifying power of compoundmicroscope. ये दोनों को मिला के magnifying power of compoundmicroscope हम फाइंड आउट करते हैं। ये होता है magnification height of image to the height of object, और ये होता है मैग्नीफाइंग पावर ऑफ आईपीस, और मैग्नीफाइंग पावर ऑफ आईपीस का रेंज इतना हो सकता है। ठीक है, ये समझ में आ गया। तो ये होता है कंपाउंडमाइक्रोस्कोप के लिए हमने फाइंड आउट किया। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है दैट इज टेलीस्कोप। हमारा टॉपिक क्या है? टेलीस्कोप। अब देखो टेलीस्कोप का यूज कहाँ होता है? एस्ट्रोनॉमिकल बॉडी को देखने के लिए, मीन्स मून को देखने के लिए, जुपिटर को देखने के लिए, डिफरेंट डिफरेंट स्टार कॉमेट को देखने के लिए। अब अगर वहां हमें अल्फा फाइंड आउट करना है तो चांद को पकड़ के हम डीडीवी पे लेके आएंगे, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो टेलीस्कोप से हम क्या देखते हैं? Use to see the terrestrial और एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज। तो अब टेरेस्ट्रियल और एस्ट्रोनॉमिकल बॉडी को अगर हम देख रहे हैं तो उस ऑब्जेक्ट को नजदीक लाना पॉसिबल नहीं है, या डीडीवी पे लाना या 25 सेंटीमीटर के सामने रखना पॉसिबल नहीं है। तो उस केस में हम अल्फा कैसे मेजर करते हैं? जहां हम खड़े हैं वहां से अगर हम नेकेड आई से देखेंगे, वहां से अगर हम देखते हैं तो जो एंगल बनता है दैट इज अल्फा, वो एंगल क्या होता है? अल्फा। ठीक है, और इमेज के साथ जो एंगल बनता है वो होता है बीटा। इमेज के साथ जो एंगल बनता है वो होता है बीटा। ठीक है, तो अब मैग्नीफाइंग पावर हम यूज करेंगे। देखो यहाँ क्या हो रहा है, अब अगर हम एक स्टार को देख रहे हैं, अगर एक हम स्टार को देख रहे हैं तो अब स्टार से ज्यादा, स्टार बहुत दूर होता है, तो स्टार से जो लाइट आ रहा है वो ज्यादा से ज्यादा अंदर आना चाहिए। स्टार से जो लाइट होता है वो ज्यादा से ज्यादा अंदर आना चाहिए। इसलिए जो ऑब्जेक्ट की तरफ ऑब्जेक्टिव होता है वो बड़ा होता है। ऑब्जेक्टिव क्या होता है? बड़ा होता है, वो लेंस बहुत बड़ी होती है। आपने देखा होगा टेलीस्कोप में ऑब्जेक्टिव बहुत बड़ा होता है और आई लेंस हमारा छोटा होता है, आई लेंस या आई पीस हमारा छोटा होता है। तो ऑब्जेक्टिव से ज़्यादा से ज़्यादा लाइट स्टार में से या मून में से या जो भी उसमें से ये एंटर हो और हमें क्लियर इमेज मिले, इसलिए ऑब्जेक्टिव बड़ा होता है और आई लेंस छोटा होता है। अब स्टार से लाइट आ रहा है, उसकी वजह से इमेज यहाँ बन रहा है ए बी, ऑब्जेक्टिव इमेज बनाएगा ए बी। ये इमेज कहाँ बनेगा? दूसरे लेंस के फोकस पे, दूसरे लेंस के फोकस पॉइंट पे, फोकस पॉइंट पे। ओके, ये फोकस क्योंकि इन्फिनिटी से रे आ रहा है, ये फोकस पे फॉर्म होगा और वहां पे ही आई लेंस का भी फोकस होगा। अगर आई लेंस का फोकस होगा तो इमेज कहाँ फॉर्म होगा? इन्फिनिटी पे, और इन्फिनिटी पे फॉर्म होने वाला इमेज क्या होता है? बहुत बड़ा होता है। इन्फिनिटी पे फॉर्म होने वाला इमेज क्या होता है? बहुत बड़ा होता है। चलो अब हमें अल्फा एंगल और बीटा एंगल यहाँ दिखाया है आपको। देखो ये है अल्फा एंगल और ये है बीटा एंगल। तो अब नीचे वाला डायग्राम मैं ड्रॉ करता हूँ। देखो ये डायग्राम कैसे है, ये हमारा लाइन है, देन ये अल्फा एंगल है, ये एंगल है अल्फा, यहाँ हमारा इमेज, इमेज बना हुआ है बी ए, और यहाँ से ये एंगल है फिर बीटा, ये एंगल है बीटा। देखो यहाँ से बी तक का डिस्टेंस क्या है? एफ ओ, ये डिस्टेंस है एफ ओ, और यहाँ से बी पॉइंट से ये डिस्टेंस है एफ ई, ये डिस्टेंस क्या है? F. So now magnifying power of telescope is equal to beta by alpha, that is equal to tan beta by tan alpha. अब tan beta का वैल्यू पहले फाइंड करते हैं। Tan beta is equal to, tan beta is equal to tan beta opposite AB by adjacent, adjacent FE. Tan alpha is equal to, tan alpha के लिए फाइंड आउट करते हैं। Tan alpha देखो opposite AB divided by adjacent FO, adjacent FO. अब ये हमारे पास दोनों फॉर्मूले आ गए, अब इनको पुट करो। Therefore magnifying power is equal to tan beta AB divided by FE divided by tan alpha is equal to AB divided by FO. तो AB AB cut हो जाएगा, FO divided by FE. ये सबसे इजी फॉर्मूला है। Magnifying power of telescope is focal length of objective to the focal length of eye lens और आई पीस। तो it is the ratio of focal length of objective to focal length of eye lens, eye piece. और अगर हमें फाइंड आउट करना है length of telescope, length of telescope, तो देखो टेलीस्कोप के दो लेंस में डिस्टेंस कितना होता है? O F O plus F E. तो L is equal to अगर इतना आप डिस्टेंस रखोगे तो ही आपको प्रॉपर इमेज बनेगा। मीन्स इससे जो इमेज बन रहा है ये ऑब्जेक्टिव के फोकल लेंथ पे रखा है और वहीं पे आई पीस का भी फोकल लेंथ होना चाहिए, तभी हमें क्या मिलेगा, बड़ा सा इमेज मिलेगा या क्लियर इमेज मिलेगा। तो मैग्नीफाइंग पावर ऑफ टेलीस्कोप किस पे डिपेंड करता है, दो फोकल लेंथ पे, एक ऑब्जेक्टिव के फोकल लेंथ पे और एक इमेज के फोकल लेंथ पे। तो ये टॉपिक समझ में आ गया। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, इसमें हमने तीन इंस्ट्रूमेंट का स्टडी किया। एक था सिंपल माइक्रोस्कोप, दूसरा था कंपाउंड माइक्रोस्कोप और तीसरा हमारा था तीसरा हमारा था टेलीस्कोप। तो तीनों में हमने मैग्नीफाइंग पावर फाइंड आउट किया। तीनों में हमने क्या फाइंड किया, मैग्नीफाइंग पावर। मैग्नीफाइंग पावर का डेफिनेशन आप याद रखो, angle made by image to the angle made by object at distance D. Then हमने टेन अल्फा और टेन बीटा लेके हमें इसको सॉल्व करना है, हर एक में वही किया है, ठीक है। पहले इसमें सिंपल माइक्रोस्कोप में दो लिमिटिंग केस था जिसको हमने थिन फॉर्मूला से सॉल्व किया, बाकी वही कंपाउंड माइक्रोस्कोप के लिए अप्लाई किया और सबसे इजी फॉर्मूला था हमारा टेलीस्कोप के लिए। तो यहाँ हमारा चैप्टर ऑप्टिक्स फिनिश होता है, यहाँ हम स्टॉप करते हैं। ओके, थैंक यू।